Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है इजरायली फर्म द्वारा सशस्त्र रोबोट का अनावरण। हाल ही में Israel Aerospace Industries ने एक अत्याधुनिक मानव रहित रिमोट नियंत्रित सशस्त्र रोबोट का अनावरण किया। इसी के साथ फिर से एक बार विश्व समुदाय में मशीनी सेनाओं को लेकर तर्क वितर्क शुरू हो चुके हैं। बता दें कि इस रोबोट को Israel Aerospace Industries के REX MKII द्वारा विकसित किया गया है। यह रोबोट युद्ध क्षेत्रों में गश्त कर सकता है, विरोधियों को ट्रैक कर सकता है और ओपन फायर कर सकता है। इस तकनीक के समर्थकों के मुताबिक मानव रहित वाहन ड्रोन तकनीक की दुनिया में नवीनतम है, जो आधुनिक युद्ध क्षेत्र की परिस्थितियों को तेजी से बदल रहे हैं। रोबोट के बारे में, यह चार पहिया ड्राइव युक्त एक इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट द्वारा संचालित रोबोट है। इसमें दो मशीन गन, कैमरे और सेंसर लगे हो सकते हैं। यह रोबोट जमीनी सैनिकों के लिए खुफिया जानकारी इकट्ठा करने में सक्षम है। घायल सैनिकों को ले जाने, युद्ध के दौरान जरूरी सामानों की आपूर्ति करने और आसपास के लक्ष्यों पर हमला करने में सक्षम है। टैबलेट वाहन को मैनुअल रूप से नियंत्रित करता है, लेकिन इसके मूवमेंट और सर्विलांस सिस्टम समेत इसके कई कार्य स्वायत्त रूप से भी चल सकते हैं। यह रोबोट हर मिशन के साथ अधिक डेटा एकत्रित करता है, जिससे यह भविष्य के मिशनों के लिए सीखता है। इजरायली ड्रोन वाहन का प्रदर्शन इसी सप्ताह लंदन के अंतर्राष्ट्रीय हथियार व्यापार शो में किया जाना है। ह्यूमन राइट्स वॉच के हथियार विभाग के एक वरिष्ठ शोधकर्ता Bonnie Docherty ने कहा कि ऐसे हथियार चिंताजनक हैं। उन्होंने कहा कि मशीनें मानव जीवन के मूल्य को नहीं समझ सकती हैं और यह मानव गरिमा को कम करने के साथ-साथ मानवाधिकार कानूनों का उल्लंघन करती हैं। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.